अच्छा, आपने कई सारे देवी देवताओं और राक्षसों के बारे में सुना होगा, उनमें सबसे खतरनाक था रक्तबीज नाम का एक राक्षस। खुद देवताओं से वरदान मिला था, जैसे ही इसके शरीर से खून की एक बूंद जमीन पे गिरेगी उससे हजार गुना ताकतवर नया रक्तबीज पैदा हो जाएगा। सारे देवता काफी घबरा गए, ऑलमोस्ट हार मान गए। तब माता काली ने अवतार लिया और रक्तबीज को बीच में से फाड़कर उसका पूरा खून पी लिया। ये फोटो देखा होगा आपने, जब काली माता के पैरों में खुद भगवान शिव को लेटना पड़ा उनके गुस्से को शांत करने के लिए, वरना पूरी दुनिया खत्म हो जाती। अब ये कहानी 2024 में मैंने आपको इसलिए सुनाई क्योंकि फिर से कलयुग में एक नए रक्तबीज ने अवतार लिया है। कहाँ? bhakshak नाम की फिल्म आई है नेटफ्लिक्स पे, जिसको प्रोड्यूस किया है शाहरुख साहब की कंपनी रेड चिलीज ने। ये कहानी ज्यादा डरावनी इसलिए है क्योंकि रक्तबीज कलयुग में राक्षस नहीं खुद देवता का रूप लेकर धोखा देने आया है। छोटी छोटी बच्चियों की रक्षा करने वाले बालिका गृह चला के दुनिया के सामने भगवान बनने का नाटक, जबकि असलियत इतनी डरावनी कि आत्मा कांप जाए। सरकार, मिनिस्टर्स, पुलिस वगैरह सब कुछ जानते हैं, लेकिन पोल खुलने के डर से एकदम चुप तमाशा देख रहे हैं। तब उस वक्त भी काली ने अवतार लेकर दुनिया को बचाया, तो फिर से इस कहानी में एक काली ने आवाज उठाई है, लेकिन हाथ में त्रिशूल नहीं, कैमरा और माइक है। रक्त बीज का क्या हुआ वो हम जानते हैं, लेकिन कलयुग में असुर को हराना क्या इतना आसान होगा, वो भी ऐसा जो खुद देवता के रूप में प्रकट हुआ हो। अगर आपको याद होगा तो आठ महीने पहले एक फिल्म आई थी बंदा नाम से, जिसने 2023 में काफ़ी सारे अवार्ड्स जीते थे। बेस्ट फिल्म बोलते हैं लोग इसको। रियल लाइफ से उठाया एक खतरनाक सब्जेक्ट, हार्ड हिटिंग सिनेमा, जिसको देखने के बाद आप कभी पहले जैसे नहीं रह पाओगे। असरदार film, same to same 99% वैसा ही सिनेमा bhakshak ने भी दिखाने की पूरी कोशिश की है। एक रियल लाइफ सब्जेक्ट जिसके बारे में सिर्फ सोच कर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक नो नॉनसेंस फिल्म जिसमें बिल्कुल भी टाइम पास नहीं किया जाता, सिर्फ कॉन्टेंट मिलेगा दमदार और असरदार। ये बॉलीवुड की शायद सबसे कम बॉलीवुड फिल्म होगी। कमाल की बात है, कहानी एक खुली किताब है, आप पहले से जानते हो क्या होगा कैसे होगा, फिर भी दो घंटे टीवी के सामने बिठा के रखना, आंखें उसमें गड़ा के। इसके पीछे फिल्म का ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन है जिसमें टेंशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जितनी कहानी टीवी पे चल रही है उतनी आपके दिमाग में भी खुल रही है। बेस्ट चीज़ है कि फिल्म आपको कुछ सिखाना नहीं चाहती, मोटिवेशनल सिनेमा नहीं है बिल्कुल, एक परफेक्ट क्राइम ड्रामा है जिसकी राइटिंग आपको डरा देती है। हाँ, लेकिन एक बात क्लियर कर लेते हैं, ये फिल्म हर किसी के लिए नहीं है। अगर आप फन, मज़े और फील गुड के लिए कुछ देखना चाहते हो तो टीवी ऑफ कर देना। सबसे बड़ा झटका लगेगा जब सीआईडी वाले अभिजीत सर फिल्म में सुपर विलन बन के आते हैं। ये चीज़ के लिए दिमाग प्रिपेयर्ड नहीं था, जिस वजह से फिल्म अलग लेवल पे हिट करती है। जितना कमाल का परफॉर्मेंस दिया है स्पेशली नेगेटिव कैरेक्टर्स ने, ऐसा लगता है कि हम लोग अंदर उसी बालिका गृह में बैठकर फिल्म देख रहे हैं। और हाँ, ये वाली भूमि को वो thank you for coming वाली भूमि के साथ ना तो कंपेयर करना और ना ही कंफ्यूज, दोनों में कुछ भी सेम नहीं है। यकीन मानो जब कैमरा के सामने न्यूज रिपोर्टर के कैरेक्टर में भूमि आपसे कुछ बोलती हैं तो ऐसा लगता है कि बात सीधी कान में नहीं दिमाग में घुस रही है। फिल्म में संजय सर भी हैं जो खुद में एक्टर नहीं एक्टिंग का पूरा स्कूल लेकर घूमते हैं। इनका सपोर्ट फिल्म के लिए पिलर जैसा है, मजबूत। देखो, मैंने काफी बार पहले भी बोला है, फिर से बोलती हूँ, businessman S R K is greater than actor S R K.
थिएटर्स में पठान और जवान बन के मास वाली कैटेगरी में नंबर वन और ओटीटी पे लव हॉस्टल, बॉब विश्वास, डार्लिंग, बेताल, बहुत लंबी लिस्ट है, क्लास में एकदम चैंपियन। तो bhakshak पे बिना किसी शक भरोसा कर लो आप, फिर भी गारंटी के लिए मेरे चार स्टार्स लेकर जाओ। पहला, हार्ड हिटिंग सब्जेक्ट, हर किसी के बस की बात नहीं है, इस पर फिल्म बना के दिखाना। दूसरा, zero time pass, only content, पूरा फोकस सिर्फ कहानी पे, नो भटकना। तीसरा, कमाल की unexpected casting, Abhijeet sir from Rakshak to Bhakshak, कमाल का आइडिया विद भूमि का comeback to serious movies. चौथा, डेयरिंग फिल्म मेकिंग, भाई इतना सच्चा सिनेमा बनाओगे तो आंखों में चुभ जाओगे, सेफ्टी वार्निंग। नेगेटिव्स में बस एक शिकायत, कहानी के अंदर कहानी, समझ रहे हैं लेयर्स में स्टोरी थोड़ा और डिटेल मांगती है, वो मिसिंग है अंदर, इजी सिंपल है बस। घर पे अकेले बैठकर कुछ खतरनाक चाहिए या फिर थिएटर में थोड़ा फैमिली टाइम, दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप जब तक डिसाइड करो, मैं जल्दी से वापस आ जाऊंगी एक नए वीडियो के साथ। Okay, take care, bye bye.